आज हम अमात्रिक शब्दों को रीट करेंगे पहले हमने अमात्रिक शब्दों में दो और तीन वर्णों वाले शब्दों को रीट किया था इसमें हम चार वर्णों वाले शब्दों को पढ़ना सीखेंगे लेट्स स्टार्ट चार वर्णों वाले शब्दों अ, च, ग, ये क्या है? र, यती हम इन चारों शब्दों को वर्णों को जोड़ें तो क्या होगा? अ, ज, ग, र, आ, धन, ज, आ, उज, अज, धन, ग, ग, अज, ग, क्या वन जाएगा? अज, ग, ये रहा अज, ग, नेक्स्ट है प, न, घ, ये क्या है? ट, यती हम इन चारों शब्दों को जोड़ें प, धन, अ, धन, घ, धन, ग, धन, ट, प, न, धट पाउना पन, घावता घट पन घट क्या हो जाएगा पन घट हो जाएगा यह रहा पन घट जहां से पानी भरते हैं नेक्स्ट है टा म टा म अब हम इनको जोड़ कर पढ़ते हैं टाउ मा टम क्या हो जाएगा टम टम यह रही टम टम जिस पर हम बैठ कर कहीं आज़े सकती हैं नेक्स्ट है उप व और यह है क्या ही यह बच्चो ना है इन सभी को हम जोड़ेंगे उप धन पा धन वा धन न उप वन उप वन उप वन क्या बन जाएगा उप वन यानि यह रहा उप वन बगीचा उप वन को वगीचा भी बोलते हैं जहां हम जाते हैं आप गर्ड़न में क्या सन जाते हैं भूमने जाते हैं शाम को नेक्स्ट है सा धन रा कस अब हम इन सभी को आड़ करके बीट करते हैं सा र धन कर धन स सर कस सर कस क्या बन जाएगा सर कस जहां पे जादुगर हमें जादु दिखाता है नेक्स्ट है बच्चों ब र त और ये है न अगर हम इनको जोड़ें यानि तो ब और बर त आवना तन बर तन क्या हो जाएगा बर तन ये रहे इस तेन के बर तन जिसमें हम क्या बरते हैं खाना बनाते हैं इसमें और बरतन में खना भी खाते हैं नेक्स्ट है बरगद इन सभी को जोड़ेंगे तो क्या बनेगा बरगद बरगद का पेड़ होता है स्कीराईं पर छूला डाला जाता है और छूलते भी है नेक्स्ट है शर्वत ये रहा है शा ये है रा ये है बा और ये है ता इन सभी को हम जोड़ेंगे तो क्या बनेगा शा और शर्वत शर्वत क्या बना शर्वत थंड़ा थंड़ा शर्वत नेक्स्ट है आपको इंवर्स को रीट करना है उपवन क्या बन जाएगा? उपवन, उपवन ये क्या है बैच्चो? उपवन के बार क्या है? सधनरकस क्या हो जाएगा? सरकस, ये रहा सरकस नेक्स्ट है अचकन, अचकन अब आप इसको बताएए माउखा, माउला, मख, मल, क्या होगा? मख मल, उबटन, उबटन, क्या होगा? उबटन, नेक्स्ट है त, र, कश, कर, कौश, कश, करकस नेक्स्ट है बावरा, ब, र, बर, त, ये है न, बर, तन, क्या बन जाएगा? नेक्स्ट है क, ये है टा, ये है हा और ये है ल, कट हल, क्या होगा? नेक्स्ट है आव, सर, ये है दा, म, कल, दम, कल नेक्स्ट है पा, र, म, न, पर, मन, ब, र, ग, ग, द, बर, ग, ये है ग, र, त, न, गावरा, ग, दावना, दन, गर, दन नेक्स्ट है शर, र, ब, व, त, शर, बत, नेक्स्ट है ना, ट, ख, ट, न, ख, ख, ट, क्या होगा? न, ख, ख, आपने क्या-क्या रीद किया? इसको एक बार और रीद कहते हैं उप, बन, सर, कस, अच, कन, अच, कन, मख, मल, मख, मल, उबटन तरकश, बर, तन, कटहल, अउबसर, दमकल, परमल, बरगाद, गरदन, शरवर, नटखर अब हम नेक्स्ट कोईशन को रीद करते हैं इसमें आपको ये वर्ड रीद करना है लेकें इसमें तो बोयम है आपको इस बोयम को रीद करना है और इस पिक्चर को भी देखना है कसरत कावसा कस, रावतारत, कसरत, कसरत कावरा कर, कसरत, कर अब हम हमारी वयम का क्या नाम है कसरत कर आए अब में से शुरू करते हैं नामाँ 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 नाम नमन इधर आ जग्रक शल्जम चक ये से बोल रहा है अब इसको और रीट करते हैं ट म ट म टम टम पा और पर चा और चड टम टम पर चड उप बन उपवन तख तख चल चल उपवन तख चल खट पट खट पट मा उत अप्त का और चार खट पट मटकर नम् टम् टम् पर चड़, उप्वन तग चल, खड़ पड़ मत कर एक उका एक, एक उका एक, एक एक पग, उपर, उपर, कार, कर एक एक पग, उपर, कर, का उराकर, का सरत, कर, कसरत, कर, कसरत, का उराकर एक एक पग, उपर, कर, कसरत, कसरत, कर आपने पुरी पोयम को रीट किया अब हम इसको एक बार और रीट करते हैं कसरत कर नमन इधर आ जग रख शल जम चाख टम टम पर चल उपवन तक चल खटपट मत कर एक एक पाग उपर कर कर कसरत कसरत कर आपने पुरीम को रीट कर लिया है आपने इसमें कुछ दो बर्ड भी आये थे और बहुत सारे चार बर्डों वाली शब्ड भी थे थे ना जिसे शल जम खटपट आपको इनी बर्डों को बार बार रीट करके देखना है और बहुत सारे वर्डो को समझना भी है Thank you so much